हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको Human anatomy and physiology का जो सेकेंड चैप्टर है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, इसके इंपॉर्टेंट MCQ करवाने वाला हूं और इसका ये पार्ट टू रहने वाला है। कहने का मतलब हुआ कि इससे पहले मैंने MCQ का इस चैप्टर का एक और वीडियो बना दिया था, आज दूसरा वीडियो है और इस वीडियो के साथ यूट्यूब पर पूरा सेल अच्छे तरीके से फिनिश हो जाता है। इससे पहले वाले सारे लेक्चर्स थ्योरेटिकल और MCQ वाले देख रखे हैं तो अच्छी बात है, नहीं देखे हैं और देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब चैनल Udit Pharmacy में प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे और Human anatomy and physiology के जो वीडियो लेक्चर वाला प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियो एकदम सीक्वेंस वाइज मिल जाएगी। वहां से आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। और इसी तरीके से यदि आप पूरा सिलेबस हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो Udit Pharmacy के ऐप को डाउनलोड करके वहां पर D.Pharma 1st year के वीडियो लेक्चर कोर्स को परचेज कर लीजिए और वहां पर साथ हमारे साथ लाइव रिकॉर्डेड हर तरीके से पढ़िए। ठीक है, चलिए पूरा सिलेबस बिल्कुल इसी प्रकार से तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन रहने वाला है और अगर आपने पहले से भी सेल पढ़ रखा होगा तो सारी क्वेश्चन खुद भी बनेगी और नहीं पढ़ रखा है तो कोई बात नहीं, हर चीजें बेसिक से अच्छे तरीके से समझाया जाएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है आपका, which of the following organelle is semi autonomous. इनमें से कौन सा सेल ऑर्गेनेल है जो कि सेमी ऑटोनोमस है? तो पहले सेमी ऑटोनोमस का मतलब समझिए। ऑटोनोमस बॉडी क्या होता है? वैसे सेल ऑर्गेनेल जो कि खुद को खुद ही सर्वाइव कर पाए, है ना, उसको किसी की जरूरत ना हो। और वो कैसे सर्वाइव कर पाएगा? यदि उसके अंदर खुद का जेनेटिक मटेरियल और खुद का प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मैकेनिज्म है तो वो खुद सर्वाइव कर जाएगा बहुत अच्छे हद तक। ठीक है, तो उसी को कह देते हैं सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल, जो कि खुद मैक्सिमम हद तक अपना जेनेटिक मटेरियल हो और साथ ही साथ उसका राइबोसोम भी हो, तो उसके अंदर वो सर्वाइव कर जाए, तो वैसे सेल ऑर्गेनेल को सेमी ऑटोनोमस कहते हैं। तो इनमें से कौन सा है? लाइसोसोम और nucleus, mitochondria, chloroplast, nucleus, chloroplast या साइटोप्लाज्म एंड गोल्जी बॉडी। पहले समझिए कि न्यूक्लियस और राइबोसोम होना चाहिए। तो आपको तो पता होगा कि सेल के अंदर सर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होता है, और क्रोमोसोम के अंदर आप बोले थे डीएनए होता है, डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, तो जो जेनेटिक मटेरियल है वो डीएनए है, वो तो न्यूक्लियस के अंदर है। और आप बोल रहे सेमी ऑटोनोमस उसको कहेंगे जिसके अंदर आपका जेनेटिक मटेरियल और राइबोसोम होना चाहिए। तो क्या न्यूक्लियस सेमी ऑटोनोमस है? नहीं भाई, है ना, ये नहीं है। अदर सेल ऑर्गेनेल जैसे कि एक है माइटोकॉन्ड्रिया, एक है क्या माइटोकॉन्ड्रिया, और दूसरा क्या है क्लोरोप्लास्ट, दूसरा क्या है क्लोरोप्लास्ट। ये दोनों ऐसे सेल ऑर्गेनेल हैं जिसके अंदर अपना जेनेटिक मटेरियल होता है एज प्रोकैरियोटिक सेल। न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए है वो यूकैरियोटिक सेल वाला डीएनए है, जबकि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अंदर यूकैरियोटिक सेल के अंदर होने के बावजूद इसका जो डीएनए है वो प्रोकैरियोटिक के जैसा होता है और इसमें राइबोसोम भी प्रोकैरियोटिक के जैसा होता है। ठीक है, इसलिए इस दोनों सेल ऑर्गेनेल को क्या कहते हैं? सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल। तो आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। ओके, चलिए, तो वही चीजें हैं। Chloroplast and mitochondria are called semi autonomous organelle because they have their own genetic material. खुद का जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए, And are capable of synthesizing protein. Protein के सिंथेसाइज करने के लिए भी कैपेबल होते हैं, जो कि इसके लिए इसके अंदर राइबोसोम पाया जाता है। और सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल वैसे ऑर्गेनल हैं जिसको कि खुद ही सर्वाइव कर पाए, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट। ओके, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the structural and functional unit of living body. Living body का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या कहलाता है? टिश्यू, सेल, ऑर्गन सिस्टम या ऑर्गन। तो आंसर क्या आ जाएगा, जो आपका लिविंग बॉडी है उसका जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है वो क्या कहलाता है, सेल कहलाता है। ठीक है, क्योंकि सेल से ही पूरा ऑर्गेनिज्म बना हुआ है, है ना। जैसे कि पूरा एक मकान किससे बना हुआ, कई सारे ईंटों से मिलकर बना हुआ है, तो वहां पर जो ईंट है वो पूरे मकान का कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई हो जाएगा। उसी प्रकार से हमारा पूरा बॉडी कैसे बना हुआ है, सेल से। जैसे तो समझिए कि पहले तो ये समझ गए स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट क्या होता है, सेल होता है। अब सेल से ही क्या बनता है, टिश्यू बनता है। ग्रुप ऑफ सेल, टिश्यू का डेफिनेशन याद रखिएगा, ग्रुप ऑफ सेल, बस शर्त इतना होना चाहिए उस ग्रुप में सारे सेल का स्ट्रक्चर और फंक्शन लगभग सेम होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर देखिए टिश्यू दिखाया गया है, यहाँ पर अलग अलग टाइप के सेल हैं, कोई चौखुट्टा है, कोई गोल है, कोई सर्कल है, कोई ओवल है, लेकिन यहाँ पर सारा सेल जो है ना टिश्यू में एक ही जैसा दिख रहा है। तो यानी कि टिश्यू उसको कहते हैं वैसे ग्रुप ऑफ सेल को जिसका स्ट्रक्चर और फंक्शन लगभग समान होता है। तो सेल से टिश्यू बनता है, टिश्यू से ऑर्गन बनता है। आपके बॉडी के अलग अलग ऑर्गन जैसे कि स्टोमक हो गया, हार्ट हो गया, अलग अलग इंटेस्टाइन वगैरह हो गया, सारी चीज, लंग्स हो गया, सब कुछ ऑर्गन बना। अब बहुत सारे ऑर्गन आपस में कोऑर्डिनेट करके ऑर्गन सिस्टम बनाता है। जैसे अलग अलग आपका सिस्टम है, digestive system, respiratory system, breathing respiratory system वगैरह, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, और वो सारे सिस्टम मिलकर के क्या बनाता है, एक बॉडी का निर्माण करता है। तो इसी तरीके से इसका स्ट्रक्चरल जो सबसे बेसिक चीज क्या है, सेल है। तो सेल से ही बना है ना, इसलिए सेल को structural and functional unit of life कहते हैं। और याद रखिएगा ये सीक्वेंस कि कैसे ऑर्गेनाइज होता है, सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम से देन बॉडी। ठीक है, चलिए अब है ribosome are made up of. Ribosome किससे बना होता है? राइबोसोम को protein factory of the cell कहते हैं क्योंकि यहाँ पर प्रोटीन का निर्माण होता है। अब ये बना किससे है? तो दो चीज से मिलकर बना होता है, एक होता है आरएनए, दूसरा होता है प्रोटीन। क्या होता है? आरएनए और प्रोटीन। इसलिए एक और नाम इसका है राइबोसोम का, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन। क्या होता है? राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन। ओके, तो वही आंसर क्या हो जाएगा, सिर्फ आरएनए नहीं, आरएनए और प्रोटीन। जी हाँ, आरएनए और प्रोटीन से राइबोसोम बना होता है। अब आरएनए और प्रोटीन का में क्या कंपोजिशन है वो भी देख लीजिए। Ribosome are made up of 35% of protein, 35% protein होता है और 65% क्या होता है, राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी आरएनए होता है। और RNA present in ribosome are called ribosomal RNA. और जो आरएनए के अंदर जो राइबोसोम प्रेजेंट होता है, आरएनए के अंदर जो राइबोसोम, सॉरी राइबोसोम के अंदर जो आरएनए प्रेजेंट होता है उसे हम लोग आरआरएनए कहते हैं। ठीक है, आरएनए तीन प्रकार का होता है, एक होता है एमआरएनए, एक होता है आरआरएनए, एक होता है टीआरएनए। जो एमआरएनए वो मैसेंजर आरएनए है, आरआरएनए जो राइबोसोमल आरएनए और टीआरएनए जिसको हम लोग ट्रांसफर आरएनए कहते हैं। ठीक है, चलिए फिर है फंक्शन ऑफ राइबोसोम। राइबोसोम का फंक्शन क्या है? तो ribosome called protein factory because they role in they their role in synthesis of protein. इसको प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं क्योंकि प्रोटीन के सिंथेसिस में इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following cell organelle is called post office of the cell. Cell का पोस्ट ऑफिस किसको कहते हैं? तो पोस्ट ऑफिस क्या होता है? जहां से चीजें ट्रांसफर की जाती हैं, पैकेजिंग की जाती हैं, तो वही चीजें हैं कि पैकेजिंग, मॉडिंग या मॉडिफाइंग या सॉर्टिंग का काम कौन करता है? न्यूक्लियस नहीं, लाइसोसोम नहीं, गोल्जी अपरेटस, हाँ गोल्जी अपरेटस का ही ये काम है, तो आंसर हो जाएगा गोल्जी अपरेटस, ठीक है। और भी सेल ऑर्गेनेल के बारे में आपको ध्यान रहना चाहिए, मैं बता देता हूँ। गोल्जी अपरेटस को post office of the cell कहते हैं, क्यों? क्योंकि इसका काम क्या है? पैकेजिंग, मॉडिफिकेशन, ट्रांसपोर्ट वगैरह काम करना होता है, ठीक है। अब जैसे न्यूक्लियस को क्या कहते हैं? ब्रेन ऑफ द सेल, क्यों? क्योंकि पूरे सेल को कंट्रोल करने का काम न्यूक्लियस करता है। लाइसोसोम को suicidal bag of the cell कहते हैं, क्यों? क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है और ये सेल को डाइजेस्ट कर, कर देता है। और गोल्जी अपरेटस को क्या कहते हैं? Post office of the cell कहते हैं, जो अभी पढ़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि ये पैकेजिंग करने का काम करता है, ट्रांसफर करने का काम करता है, शिपिंग करने का काम करता है। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहते हैं या power plant of the cell कहते हैं, क्यों? क्योंकि सेल के अंदर जो एनर्जी का प्रोडक्शन होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया करता है। और राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं, क्यों? क्योंकि राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस में काफी हेल्पफुल होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा मेजर रोल प्ले करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cristae in mitochondria serve as site for. अब क्रिस्टे जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर है वो क्या काम करता है? तो पहले तो क्रिस्टे पता है होना चाहिए क्या होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो कि double membrane bounded cell organelle है, उसका आउटर मेम्ब्रेन ऐसा होता है और इनर मेम्ब्रेन कुछ इस प्रकार से फोल्डेबल स्ट्रक्चर में बना होता है। और ये जो फोल्डेबल स्ट्रक्चर है इसको क्या कहते हैं? क्रिस्टे कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिस्टे। क्या कहते हैं? क्रिस्टे, है ना। ये क्रिस्टे क्या कहलाता है आपका जो है माइटोकॉन्ड्रिया में साइट है कहाँ, जहां पे एटीपी का सिंथेसिस होता है, ठीक है। तो ये बोला cristae in mitochondria serve as a site for, किसके जैसा साइट का किसका काम करता है? तो respiration and synthesis of ATP. जी हाँ, एटीपी के सिंथेसिस का साइट है, यहीं पर एटीपी का निर्माण होता है, यानी एनर्जी का निर्माण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, which organelle work as a synthesis of protein. Which organelle works as a synthesis of protein, कौन सा ऐसा ऑर्गेनेल है जो कि प्रोटीन सिंथेसिस जैसा काम करता है? तो बताइए, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, ये तो एनर्जी प्रोडक्शन का काम करता है। राइबोसोम, जी हाँ, यही तो है जो कि आपका क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट है, plasma membrane is made up of. Plasma membrane किससे मिलकर बना होता है? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन मेनली चार चीजों से मिलकर बना होता है, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले लिपिड होता है उसमें, उसके बाद प्रोटीन होता है, उसके बाद उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट भी होता है, और थोड़ा बहुत मात्रा में उसके अंदर क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल होता है। क्या होता है? कोलेस्ट्रॉल होता है। और लिपिड में भी कौन सा लिपिड होता है? फ्लूइड मोजाइक मॉडल, याद रखिएगा। क्या होता है? फ्लूइड मोजाइक मॉडल, जो कि किसके द्वारा दिया गया था? सिंगर एंड निकोलसन नाम के वैज्ञानिक के द्वारा, सिंगर एंड निकोलसन नाम के वैज्ञानिक के द्वारा दिया गया था। और ये जो मॉडल है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, सबसे वेल एक्सेप्टेड मॉडल कौन सा होता है? फ्लूइड मोजाइक मॉडल। क्या होता है? Fluid mosaic model. तो फ्लूइड मोजाइक मॉडल के अकॉर्डिंग जो सेल मेम्ब्रेन का मेनली कंपोजिशन है वो चार है। क्या क्या? लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट और कोलेस्ट्रॉल। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप चेक कर लीजिए, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। प्रोटीन और लिपिड, हाँ आंसर का चल जाता जब प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट ऑप्शन में नहीं होता, क्योंकि सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट तो ये हो गया ना, प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, है ना, तो आंसर ये हो जाएगा। और न्यूक्लिक एसिड वगैरह होता नहीं तो ये ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है। चलिए तो ये बोला कंपोजिशन ऑफ सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो मेनली प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट दिखाया है। कार्बोहाइड्रेट, ये कोलेस्ट्रॉल भी होता है, थोड़ा बहुत मात्रा में होता है। पचपन परसेंट लमसम प्रोटीन होते हैं, चालीस परसेंट लिपिड होते हैं और कार्बोहाइड्रेट पांच परसेंट। आपके लिए क्वेश्चन कि सेल मेम्ब्रेन के अंदर जो लिपिड है वो कौन सा लिपिड होता है, तो फॉस्फोलिपिड होता है। कौन सा लिपिड होता है? फॉस्फोलिपिड होता है। एकदम बिल्कुल इसी तरीके से अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, कंसेप्ट क्लियर करते हुए। The term cell was given by, term cell किसने दिया था? तो जो सेल का डिस्कवर किए थे उन्होंने ही दिया था। तो कौन किए थे डिस्कवर? रॉबर्ट हुक ने। जी हाँ, आपको मैं एक कंसेप्ट यहाँ क्लियर करता हूं। अगर जो बोलेगा टर्म सेल किसने दिया था तो रॉबर्ट हुक। और रॉबर्ट हुक ने जो सेल की डिस्कवरी की थी वो कैसा सेल था? डेड सेल था, याद रखिएगा। डेड सेल की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। लेकिन अगर बात करें लिविंग सेल की खोज, सबसे अच्छा पूछ देगा क्वेश्चन, सबसे पहले लिविंग सेल का किसने ऑब्जर्व किया था या किसने डिस्कवर किया था, तो एंटोन वॉन लीवेनहुक ने। इसको क्या कहते हैं? एवी लीवेनहुक, है ना। कैसे? एल से लिविंग, एल से लीवेनहुक, है ना, एवी लीवेनहुक लिविंग सेल। और रॉबर्ट हुक ने किसका खोज किया था? डेड सेल का। कैसे याद रखेंगे? तो एक गाना सुनेंगे भोजपुरी में, लगाई दी ही चोलिया के हुक राजा जी, और वहां जो हुक है वो क्या है? डेड ही तो है, लिविंग नहीं ना, नॉन लिविंग है। मान लो डेड है तो डेड सेल का खोज रॉबर्ट हुक, ठीक है। चलिए next, lysosome are known as suicidal bags because, lysosome को suicidal bag of the cell कहते हैं, आत्महत्या की थैली कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स पाए जाते हैं या फिर उसी को हाइड्रोलाइटिक एंजाइम भी कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाना चाहिए? पैरासिटिक एक्टिविटी नहीं जी, प्रेजेंस ऑफ फूड वैक्यूल नहीं जी, हाइड्रोलाइटिक एक्टिविटी जी हाँ, क्योंकि ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स पाया जाता है और ये चीज़ों को डाइजेस्ट कर देता है, डिग्रेड कर देता है, इसलिए इसमें हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स है और तीस से भी ज़्यादा प्रकार का हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाया जाता है, इसीलिए इसे suicidal bag of the cell कहते हैं। नेक्स्ट है eighty S ribosome occur in, eighty S ribosomes किसके अंदर पाया जाता है बताइए, यूकैरियोटिक सेल में या प्रोकैरियोटिक सेल में? तो आपको तो इतना पता होगा एटीएस राइबोसोम, राइबोसोम दो प्रकार का होता है, एक होता है सेवेंटी एस, एक होता है सेवेंटी एस, दूसरा होता है एटीएस, है ना। अब ये सेवेंटी एस किसमें पाया जाता है? तो प्रोकैरियोटिक में, और एटीएस यूकैरियोटिक में। और आपको पता होना चाहिए यू, यूकैरियोटिक सेल दो प्रकार का होता है, एक प्लांट हो गया या एनिमल हो गया। तो याद रखिएगा प्लांट हो या एनिमल हो उसमें एटीएस ही पाया जाता है, तो यहाँ पर उसी में फंसेंगे। जैसे आप देखें यूकैरियोटिक सेल ऑफ एनिमल, यही आंसर टिक कर देंगे, लेकिन नहीं, अस्थिर से चारों ऑप्शन पढ़िए। Eukaryotic cell of animal and plant, तो ये भी ऑप्शन कहाँ गलत है, ये भी तो सही है, ये भी सही है। Both eukaryotic and prokaryotic cell, ये तो गलत है, ऑल ऑफ द अबव तो गलत है, तो आंसर ये दोनों ऑप्शन हो जाए, ये एक आंसर सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट ये हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वही चीजें हैं। देखिए आपको जो प्रोकैरियोटिक सेल का जो राइबोसोम होता है वो सेवेंटी एस राइबोसोम होता है, और यूकैरियोटिक सेल का जो राइबोसोम होता है एटी एस, और उसका दो सब यूनिट होता है, ठीक है। सेवेंटी एस का फिफ्टी एस प्लस थर्टी एस होता है, याद रखिएगा। और ये जो एटी एस का दो सब यूनिट होता है सिक्सटी प्लस फोर्टी। अब बोलेंगे सिक्सटी प्लस फोर्टी तो हंड्रेड हो जा रहा है, तो यहाँ ओवरलैप कर जाता है वो चीजें, ठीक है। तो याद रखिएगा अस्सी का होता है साठ प्लस चालीस और सत्तर एस का होता है पचास प्लस तीस, ठीक है। चलिए The fluid mosaic model of plasma membrane was given by. देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो थ्योरी मॉडल का थ्योरी बहुत सारा दिया गया था, लेकिन सबसे वेल एक्सेप्टेड मॉडल था फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, जिसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, वो किसके द्वारा दिया गया था? तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, Singer and Nicolson, Christian de Duve नहीं, रॉबर्ट हुक नहीं, फिर डैनियल डेविसन नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा? सिंगर एंड निकोलसन। जी हाँ, S J Singer and G L Nicolson के द्वारा इसका खोज किया गया था। तो इसी के साथ आपका सेल चैप्टर पूरे अच्छे तरीके से फिनिश होता है। और इसी प्रकार से यदि पूरा सिलेबस आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं, D.Pharma 1st year के वीडियो लेक्चर कोर्स को, जहां पर चौदह सौ निन्यानवे में साल भर आपको तैयारी करवाएंगे। और जैसे आप कोर्स परचेज करेंगे आप रिकॉर्डेड क्लासेस इसी प्रकार से पूरा सिलेबस का मिल जाएगा, है ना। और उसके बाद लाइव क्लासेस डाउट सेशंस के लिए लिया जा रहा है और जनवरी से यहाँ डेली लाइव क्लास स्टार्ट हो जाएगा और आपको पूरा सिलेबस लाइव भी आकर पढ़ाया जाएगा, यानी रिकॉर्डेड अलग से पहले से आपको मिल जाएगा और लाइव भी आपको पढ़ाया जाएगा, जिससे आप पूरे डाउट्स को क्लियर कर लेंगे। और जो भी पढ़ाया जाएगा उसका पीडीएफ नोट्स, चैप्टर वाइज का एक्सरसाइज, ताकि हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पता चल जाए, चैप्टर वाइज टेस्ट, ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपका कितना इंपॉर्टेंट इंप्रूव हुए हैं, वो चीज़ें सीखे कितना है, और लाइव चैट फैसिलिटी और बाइलिंगुअली जैसे यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है वैसे वहाँ पर पढ़ाया जाएगा। और पांचों सब्जेक्ट का यदि बुक के तलाश में है तो आप हमारे एग्जाम प्रिपरेशन गाइड को ऑर्डर कर सकते हैं। अगर एग्जाम में आपको मान लीजिए मोटी मोटी किताब नहीं पढ़नी है, माना बहुत अच्छी किताब मार्केट्स में अवेलेबल है, ठाकुर पब्लिकेशन वगैरह D.Pharma के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन वो काफ़ी मोटी किताब है और हम लोग जो किताब बनाए हैं वो एग्जाम ओरिएंटेड है, बहुत सब किताब सौ डेढ़ सौ पन्ने की है और बहुत अच्छे तरीके से पांचों बुक का सेट मात्र सात सौ निन्यानवे में घर पे मंगवाइए और आठ से दस दिन के अंदर आपके घर पे आ जाएगा फ्री डिलीवरी चार्ज के साथ। और वहां पर थ्योरी, मॉडल पेपर और एग्जाम ओरिएंटेड 90% क्वेश्चन इसी से आएगा, आया था और आएगा, अपनी सीनियर से आप पूछ सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती है। चलिए, तो अगर इंटरेस्टेड हैं, ऑर्डर करना चाहते हैं या कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो आपको प्ले स्टोर पे जाना है, Udit Pharmacy ऐप सर्च करना है, देन ऐप को इंस्टॉल करना है, नाम ईमेल आईडी डाल के लॉगिन कर देना है और स्टोर वाले सेक्शन में आना है और स्टोर वाले सेक्शन में आपको सारी चीज़ें यहीं पे दिख जाएगी, first year second year guide वगैरह सब कुछ यहीं पर मिलता है, ठीक है। और यदि किसी प्रकार का और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, सुबह आठ बजे लेकर के शाम के छः बजे तक हमारी टेक्निकल टीम आपको कंप्लीटली हेल्प करने की प्रयास करेगी, ठीक है। चलिए, तो इसी प्रकार से और भी क्वेश्चंस के लिए और भी लेक्चर्स के लिए आप हमारे साथ बने रहें और आई होप कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्यारा सा एक लवली सा कमेंट जरूर कर दें और मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। चलिए, ओके, बाय बाय।